हेलो दोस्तों, good evening, good morning, good night, जिस हिसाब से जहाँ पे भी हैं आप। दोस्तों हम अपने कोर्स की वीडियोस को दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं <clears throat> जैसे कि आपसे वादा किया था। और सबसे पहली वीडियो जो मैं दोबारा लेके आने लगा हूँ वो हमारे ही indicator पे है, ठीक है, जिसका नाम है price behaviour candle with E M A and pivot points, ठीक है। <clears throat> और इसमें इसमें एक तो मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताऊंगा कि इसकी आप किस टाइप की सेटिंग्स कर सकते हैं, कैसे इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। लेकिन सारी डिटेल स्टार्ट करने से पहले कुछ ये बात आपको बताता चलूँ कि दुनिया में कोई भी indicator हो, दुनिया में कोई भी ट्रेडिंग मार्केट हो, आप जैसे आप इस indicator को क्रिप्टो मार्केट के अलावा आप इसको दूसरी मार्केट्स में भी यूज़ कर सकते हैं, like Nasdaq, S P X, stocks, forex में भी यूज़ कर सकते हैं। मैं करता हूँ, लेकिन आपको बताने का सिर्फ ये मकसद है, कोई भी indicator दुनिया में ऐसा नहीं है जिसकी एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट होती है। और ये indicator भी और indicator भी definitely time to time modify किए जाते हैं। डिफरेंट ट्रेडर्स, डिफरेंट लोग अपने हिसाब से इन चीज़ों को मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। तो मैंने इस वक्त अपने चार्ट पे जो चार्ट खोलने से पहले बताता चलूँ, मैंने सिर्फ वो indicator लगाया हुआ, बाकी हर किस्म की ड्राइंग, हर किस्म के इंडिकेटर्स बाकी बंद कर दिए हैं ताकि आपको आसानी रहे इसको समझने में, ठीक है। और मैक्सिमम बहुत अच्छा indicator जो होता है ना, उसकी एक्यूरेसी सेवेंटी परसेंट होती है। तो आप किसी indicator पे अगर सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा ट्रस्ट करेंगे, एक तो वो आपकी बहुत बड़ी मिस्टेक होगी, ठीक है। दूसरा, हमेशा ट्रेडिंग में रिस्क मैनेजमेंट का अगर आप ख्याल नहीं रखेंगे तो डेफिनेटली वो आपकी बहुत बड़ी मिस्टेक होगी। तो आ, मैं डिटेल स्टार्ट करने से पहले आपको कहता चलूँ कि अगर आप नए हैं तो आप subscribe भी कर दें, बेल का बटन दबा दें। उससे क्या होगा, आ, हम रोज़ाना टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, वीकली लाइव स्ट्रीम्स भी करते हैं। उसके अलावा हमारा डिस्कॉर्ड है, हमारा डिफरेंट सोशल मीडियाज़ है, जहाँ पे हम आपको हर तरह की न्यूज़, हर तरह की चीज़ों से अपडेट करते हैं, ठीक है। तो आ, मैं दोबारा आपको <clears throat> लेके चलता हूँ, सेटिंग थोड़ी सी चेंज करके। अच्छा, मार्केट में आने से पहले, स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ बता, satoshi steps dot com new users के लिए ये हमारी वेबसाइट है, इस पे आइए। यहाँ पे हमारा सारा सोशल मीडिया है, यहाँ पे हमारे डिस्कॉर्ड की एंट्री है, यहाँ पे मेरा पर्सनल इंस्टाग्राम है, हमारी पार्टनर एक्सचेंज, हमारे ट्रेडिंग टूल्स जो हम यूज़ करते हैं। डेफिनेटली यहाँ पे जब भी आप क्लिक करके कुछ बनाएंगे, अपना साइन अप करेंगे तो आपको मिलेंगे बोनसेस या डिस्काउंट, ठीक है। नीचे की तरफ अगर आप आएँ तो ये हमारा ट्रेडिंग कोर्स है, ये हमारा ट्रेडिंग कोर्स है जहाँ पे इसको भी हम अब ऐड कर देंगे आज की वीडियो को भी, ठीक है। बाकी हमारा लेटेस्ट जो टेक्निकल एनालिसिस और Live stream होती है वो भी यहाँ पे लगी हुई होती है, ठीक है। तो अगर मैं अब अगर आप हमारी यूट्यूब को खोलें तो इसमें भी मैं आपको बता चलूँ, यहाँ पे मैं जो रोज़ाना टीए करता हूँ, यहाँ पे शॉर्ट अपडेट होती है नुमान भाई की तरफ से, लेकिन ये टेक्निकल एनालिसिस एक्चुअली नहीं होता है, ये अपडेट होती है कि आपको बता सकें ऑर्डर बुक में ऑर्डर कहाँ पे लगे हुए हैं, लिक्विडेशंस लेवल क्या है, और जो रात का टीए किया अगर उसमें कोई चेंजिंग है या कोई नया पैटर्न बना उसमें नुमान भाई बात कर सकें, ठीक है। यहाँ पे लाइव स्ट्रीम्स हैं और यहाँ पे हमारे ट्रेडिंग कोर्स हैं और यहीं पे इसको ये इसका भी एडिशन आ जाएगा, ठीक है। ये सब आप देख सकते हैं। ये बिगनर्स के लिए कुछ वीडियो की ए, की थी। ए, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट होगी, कुछ वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट को जानने के लिए अगर आप रियली प्रो ट्रेडर बनना चाहते हैं। एक इनमें से यह है how to become a successful crypto trader. इसमें मैंने फार्मूला फोर दिया है, फोर जो कि मैंने खुद आ, उसको एक अपने एक्सपीरियंस से मैंने कह लें डेवलप किया या मैं उस पर चलता हूँ। ये एक साइकी है, इट्स नॉट अ कि आपको कोई फार्मूला या indicator दे रहे हैं, ये एक साइकी है जो आप आपने अपने ब्रेन को ट्रेन करना है अगर आप एक ट्रेडर बनना चाहते हैं। उसके अलावा यहाँ पे डिफरेंट दूसरे कोर्स की हैं, कोइन ग्लास को सेटिंग करने का, ओपन इंटरेस्ट कैसे चेक करते हैं, फंडिंग रेट कैसे चेक करते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे चलाते हैं, सी एम ई गैप क्या है, ठीक है। तो there are different videos here, आप इनको चेक कर सकते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट करें। अच्छा, सबसे पहले मैं आता हूँ <clears throat> कि इस indicator की तरफ आते हैं। इस, इसको एक तो Price Behavior Candle कहते हैं, इस, दूसरा इस, इस, इस कॉन्सेप्ट को बेसिकली Smart Money या Dumb Money कॉन्सेप्ट भी कहते हैं। Smart Money और Dumb Money कॉन्सेप्ट कहाँ से निकला, ट्रेडिंग में कैसे आया? तो देखें मोस्टली क्या होता है, अगर मैं बात करूँ तो Smart Money की, तो ये टॉप ट्रेडर्स होते हैं, इन्वेस्टर या इंस्टीट्यूशन, ये वो लोग होते हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा आप कह लें कि रिसोर्सेज होती हैं, आप आपसे बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं इनके पास। ये लोग डाटा चेक कर सकते हैं, इनको पता है ऑर्डर्स कहाँ पे हैं, लोग कहाँ पे बाइंग करना चाहते हैं, कहाँ पे सेल करना चाहते हैं, लिक्विडिटी कहाँ पे पड़ी हुई है। तो ये स्मार्ट ट्रेडर्स होते हैं, ठीक है। और स्मार्ट ट्रेडर इसलिए इसको Smart Money कॉन्सेप्ट कहा जाता है। और जब Dumb Money की तरफ आते हैं तो ये एक नॉर्मल ट्रेडर होता है या न्यू ट्रेडर होता है या ऐसा ट्रेडर जो वैसे तो जॉब कर रहा है, उसके पास इतना टाइम नहीं है कि वो रिसर्च करे और वो सिर्फ कैंडल की मूवमेंट के हिसाब से ही लॉन्ग या शॉर्ट कर लेता है या बाइंग या सेल कर लेता है, क्योंकि उस, उसके पास बिल्कुल भी रिसोर्सेज या टाइम नहीं होता है, ठीक है। तो मोस्ट प्रॉब्ली ये हमेशा अपोजिट चलते हैं। समटाइम यस, जब एक ट्रेडिंग चल रही होती है time to time within a weeks और विद इन अ मंथ्स और विद इन अ ईयर ऐसे टाइम भी आते हैं जब ये एक जैसे ही मूवमेंट करते हैं, लेकिन मोस्टली इनका काम होता है अपोजिट ट्रेड करना। Smart Money वाले जो होते हैं वो मोस्टली मार्केट मेकर को कैच करने की कोशिश करते हैं कि वो क्या मूव ले रहा है इस वक्त, उसको एनालाइज करते हैं। जो कह लें आप Dumb Money जिसे कहा जाता है वो यही होता है कि उनको सिर्फ सुनी सुनाई बात पे या हाइप क्रिएट पे या न्यूज़ पे या मार्केट यार बस ऊपर जा रही है ऊपर जा रही है, रूमर्स पे, ठीक है, वो मूवमेंट लेते हैं। <clears throat> खैर मैं आता हूँ दोबारा एक, अच्छा ये एक बहुत आ, आ, कह लें यूज़फुल indicator है। इस पे मैंने नॉर्मली तो कभी बात नहीं की लेकिन मैं यूज़ करता हूँ। ये smart money and dumb money confidence इसे कहा जाता है। इसमें हम ये एस पी एक्स जब हम स्टॉक के एक्सचेंज करते हैं उसमें हम इसको यूज़ करते हैं। अगर मैं इसको इस, इसको थोड़ा एक तो मैं ना डिफरेंट डिफरेंट जोन्स मैं ना क्लोज करके आपको बताऊंगा। नाउ फर्स्ट थिंग फर्स्ट, यहाँ से लेके यहाँ तक ज़ीरो से लेके वन तक आप कह लें कि आप इसको पॉइंट दे लें ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक का, ठीक है। फिर इसमें ये जो ब्लू है ये Smart Money है, ये जो रेड है इसको Dumb Money है, ठीक है ना। यहाँ पे आप इसको भी देख सकते हैं। नाउ मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूँ, अगर आप ये देखें जो ऊपर होगा ना आ, उसका मतलब है कि वो बाइंग कर रहा है, जो नीचे होगा वो सेलिंग कर रहा है, Smart Money और Dumb Money में से। नाउ सिंपली अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि इस जगह पे Dumb Money ऊपर थी, क्या मतलब यहाँ पे वो बाइंग कर रहे थे, स्मार्ट Smart Money नीचे थी उस वक्त। तो जब ये सारा नीचे की तरफ आ गए तो आप एक चीज नोटिस करें कि Dumb Money बाइंग ही नहीं कर रही, जबकि Smart Money बाइंग कर रही है, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया ये बाइंग जोन है, ये सेलिंग जोन है, ठीक है। तो ये यहाँ पे सेलिंग में इंटरेस्टेड है जो Dumb Money वाले, ठीक है, और Smart Money वाले बाइंग कर रहे हैं। और उसके बाद क्या होता है, मार्केट ऊपर की तरफ निकल जाती है, ठीक है। तो <clears throat> इसको मैं थोड़ा और कम, आगे की तरफ लेकर इसको, यानी हम ना रोजाना की मूवमेंट पे भी अगर चेक करें तो लेट से मैं थोड़ा सा ऐसे लगा देता हूँ। <clears throat> ओके, नाउ मैं इसको लगा देता हूँ इस जोन में। ए, सबसे पहले लाइन ये, अच्छा यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ आई तो Smart Money ऊपर की तरफ है और Dumb Money नीचे की तरफ, यानी ये सेलिंग में इंटरेस्टिंग है। मैंने आपको ये क्या है, ये ऊपर बाइंग जोन है, ये सेलिंग जोन है, ठीक है। ये सेलिंग जोन में चले गए Dumb Money वाले, ठीक है। उसके बाद रैली आ गई, ठीक है। जब फिर नीचे की तरफ आई, ये स्टिल ऊपर ही है, ठीक है, और ये स्टिल नीचे ही है। अच्छा, अगर आप देखें कि मार्केट में बार बार बाइंग हो रही है और ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं, Smart Money ऊपर स्टे कर रही है, Dumb Money थोड़ा सा ऊपर आती है फिर नीचे आती है, नीचे स्टे कर रही है, ठीक है। तो डेफिनेटली इसी वजह से जो होता है मार्केट जो मार्केट में एक बैलेंस बनता है, ठीक है? क्योंकि जब कोई बाइंग कर रहा होता है, कोई सेलिंग कर रहा है, कोई सेलिंग कर रहा होता है, कोई बाइंग कर रहा होता है, ठीक है? तो मार्केट में बैलेंस बनता है, ठीक है? तो इसी तरह इस राइट नाउ अगर हम देखें एस पी एक्स का, तो ये दोनों बिल्कुल एक्यूरेटली सेम जगह पे हैं, 0.5959। यहाँ पे देखें आप, ये दोनों एक ही जगह पे आके मिल गए हैं, ठीक है? नाउ यहाँ से मूवमेंट चेंज होगी, Smart Money ऊपर जाती है या बाइंग या Dumb Money ऊपर जाती है या नीचे जाती है। तो जी, ये indicator, अगर आप इस indicator की एक्सेस लेना चाहें, it's definitely I think ninety eight dollar है मंथली इसका। तो आप ये देखें कि जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं उनके पास ऐसे इंडिकेटर्स की एक नहीं बहुत से indicator पे एक्सेस होती है, जिसकी वजह से वो अपने डेली डिसीजंस लेते हैं, short term, medium term, weekly, monthly और लॉन्ग टर्म, आप क्वार्टरली कह लें, ईयरली कह लें, डिसीजंस लेते हैं अपनी परचेज करने में, ठीक है। <clears throat> इसी तरह यहाँ पे भी अगर आप देखें, ये भी one of similar similar concept है, uh, uh, लेकिन यहाँ पे एक तो मीडियम टर्म रिस्क दिखाया गया, ये ये जो ब्लू है ना, ये रिस्क मैनेजमेंट को दिखा रहे हैं, और यहाँ पे वो दिखा रहे हैं क्या आ, आ, इस वक्त Smart Money, ये रेड में जो है Smart Money है। अगर, अगर आप ये देखें यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है रेड में Smart Money है और ये मीडियम, यानी ये इसी वेबसाइट का एक और मीडियम टर्म रिस्क लेवल इसको कहते हैं कि ये शो करता है, ठीक है। डेफिनेटली ये भी, ये जब रिस्क सबसे कम होता है उस वक्त बाइंग का टाइम होता है, ऊपर जाता है, तो ये रिस्क लेवल हाई हो जाता है, ठीक है, उसके बाद ये नीचे की तरफ आता है। तो इस जो Smart Money या Dumb Money या टॉप ट्रेडर रिटेलर आप कह सकते हैं, ठीक है। बाकी डेफिनेटली रिटेलर ऐसा नहीं होता कि वो प्रॉफिट नहीं लेते हैं या वो हमेशा लॉस में होते हैं, लेकिन ये एक कॉन्सेप्ट बनाया गया है, आप कह लें मार्केट में, जिसको हम यूटिलाइज करते हैं। और हमारा जो ये indicator है, इस indicator में भी उसी के ही एक कह लें शेडो आपको नज़र आता है, ठीक है। नाउ tradingview पे ये इसका नाम है, यहाँ पे आपको अगर नज़र आ रहा है, ठीक है, मैं आपको <clears throat> दिखाता हूँ, price behaviour candle with E M As and pivot by satoshi steps, ठीक है। यहाँ पे अगर आप नीचे की तरफ जाएं, यहाँ पे इसको अगर आप ऐड फेवरेट indicator कर लें तो आप इसको ऐड कर सकते हैं, ठीक है, ऐड कर सकते हैं। लेकिन डेफिनेटली इसकी एक्सेस लेने के लिए आपको, जैसे मैं ये दिखा रहा था, आप हमारे डिस्कॉर्ड को ज्वाइन करें। डिस्कॉर्ड ये हम दे रहे हैं सिर्फ डिस्कॉर्ड वीआईपी वालों को, या ये हम दे रहे हैं दोस्तों जो हम हम मंथली ड्रॉ करते हैं, दो बंदों को फ्री देते हैं जो हमारे हमें सपोर्ट करते हैं, जो जिन्होंने हमारे चैनल्स, हमारा सोशल मीडिया और जो हमारी वीडियोस देखते हैं, जो वाकई बहुत इंटरेस्टेड हैं ट्रेडिंग में, लेकिन वो डेफिनेटली बाइंग नहीं कर सकते हैं या उनको फाइनेंशियली इतना वो नहीं बनता है कि वो इसको बाइंग करें, ठीक है। <clears throat> नाउ आते हैं कि इसको इसमें क्या क्या है। मैं इसको ना फोर आवर में ले जाता हूँ। <clears throat> अच्छा, सबसे पहले मैं इस, इसका वो सेटिंग वगैरह खोलने से पहले मैं आपको मेन मेन चीज़ें बता देता हूँ। मैं भी वन आवर में मोर इजीली सब चीज़ें नज़र आएंगी, ठीक है। अच्छा, इसमें सबसे पहले जी तीन चीज़ें हैं। एक तो हो गया ना vector candles and smart money, price behavior candles हो गया, ठीक है। अ, अ, आप उसको कह लें प्राइस बिहेवियर कैंडल, ठीक है। अ, दूसरा इसमें हमने रखे हुए हैं ई एम एस, ठीक है। तीसरा हमने इसमें पिवट रखा हुआ है, ठीक है। नाउ आप ये देखें, यहाँ पे हमने आपको ये ई एम ए नज़र आ रहा है। सबसे पहले मैं ई एम ए बताता हूँ। ये 800 ई एम ए है, ये 200 ई एम ए, ये 100 है और ये 50 है, ठीक है। आप इनको अपनी मर्जी के कलर्स भी लगा सकते हैं। मैं ये कलर यूज़ करता हूँ रोज़ाना टी एम ए भी और नॉर्मल भी, तो मुझे ज़रा देख के पता चल जाता है कि ये कौन सा ई एम ए चल रहा है। मुझे ऐसे ही कलर्स को देखने की आदत पड़ी, वो चेंजिंग करने का आपको बता देंगे थोड़ी देर में। सेकंड थिंग है हमारे पास पिवट पॉइंट, ठीक है। ये पिवट पॉइंट्स हैं। ये, अच्छा, ये ग्रीन आपको यहाँ पे नज़र आएगा, ये, ठीक है ना, ये ग्रीन आपको नज़र आएगा यहाँ पे पिवट। अच्छा, ये इसका मेन पिवट पॉइंट है। ऊपर वाले ये रेजिस्टेंस होते हैं, नीचे वाली सपोर्ट लेवल होते हैं, और ये वीकली इस वक्त लगा हुआ है। इसको भी आप मंथली या quarter daily, I think quarterly भी है, आप लगा सकते हैं। उसके बाद थर्ड थिंग है ये हमारा प्राइस बिहेवियर कैंडल या वेक्टर कैंडल, ठीक है। अब सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको इसकी सेटिंग्स बता देता हूँ। स्टाइल पे आ जाते हैं। अच्छा, स्टाइल पे मैं सबसे पहले आपको इसलिए लेके आया हूँ, ये वो कलर्स हैं जो आप इसमें देख सकते हैं। नाउ सी, मैंने 50 में ये कलर लगाया हुआ है, 200 में, 800 में, ठीक है। उसके अलावा मैं इसको कितना वो करना चाहता हूँ, लाइक थिन रखना चाहता हूँ, थिक रखना चाहता हूँ, उस हिसाब से, ठीक है। नाउ इनपुट्स पे आ जाते हैं। इनपुट्स पे यहाँ पे भी आप ये जो इसकी ई एम एज हैं, यहाँ पे भी आप अपने मर्ज़ी की कैंडल टाइप को क्लोजिंग कर सकते हैं। मैं इस, इसको एच एल सी थ्री पे रखता हूँ, ठीक है। सेकंड नीचे यहाँ पे क्या है वो आपको बता देता हूँ। ये इम्बैलेंस शो कर रहा है, ठीक है ना, जिसको हम फेयर वैल्यू गैप भी कहते हैं, ठीक है। नाउ जब आप क्लिक कर देते हैं show on higher time frame, उससे क्या होता है कि मिनट्स चार्ट में आपको ये नज़र आना बंद हो जाता है, यानी ये नहीं चलता नहीं है, ठीक है। अच्छा, show imbalance with normal volume, mark whole candle body, यानी अगर पूरी को करना चाहते हैं, include wick when Marking whole candle, extend zones. अच्छा, अब ये चीज़ें सारी आप लगा लगा के आपको आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। आप इन सब चीज़ों को लगाएं, आपको स्लाइड सी चेंजेस नज़र आएंगी, ठीक है। आ, लेकिन अगर इसको बहुत सिंपल रखना हो तो मैं इसको बिल्कुल ऐसे ही रखता हूँ। और ये है paint candle with PBC colour. अगर आप इसको अनचेक करेंगे तो डेफिनेटली ये कलर ही ख़त्म हो जाएंगे, ये कलर ख़त्म हो जाएंगे और आप बाकी चीज़ें देख सकते हैं। जैसे आप इसको यूज़ कर लें, फेयर वैल्यू गैप को यूज़ कर रहे हैं, आप ई एम एज और पिवट को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आप देखें अब क्या है, कलर सारे ख़त्म हो गए हैं, ठीक है। मैं दोबारा इसको क्लिक कर देता हूँ। दूसरा मोस्ट इम्पोर्टेंटली, अगर आप आ, आ, आप का ये सही नहीं चल रहा है तो आप यहाँ पे आके अपने जिस टाइम फ्रेम में या जिस जो आपने खोला हुआ है, यहाँ पे एक्सचेंज खोली हुई है, indicator पे भी उसी एक्सचेंज और उसी कॉइन को आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना, बीटीसी। क्योंकि अगर आप लेट से यहाँ पे एथीरियम बीटीसी खोलें और बाद में आप इसको एथीरियम पे चेक करें, डेफिनेटली उसमें डिफरेंस आएगा। तो आपको सेम एक्सचेंज और सेम कॉइन भी यूज यहाँ पे लगाना चाहिए अगर आप स्पेसिफिकली किसी और जगह पे देखना चाहते हैं। मैं चूँकि बीटीसी में ट्रेड करता हूँ तो मेरे यहाँ पे बीटीसी बाइनेंस ही हर वक्त लगा होता है, ठीक है। नाउ इन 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 कैंडल्स की मूवमेंट का को, कोडिंग क्या की की गई है, तो आप इसमें देखें कि 200% वॉल्यूम, 150% वॉल्यूम की कोडिंग मैंने इसमें की हुई है, ठीक है। डेफिनेटली कुछ चीज़ें मैंने अपने हिसाब से इसमें चेंज किया, मॉडिफाई किए, क्योंकि इन indicators को मर्ज किया गया है आपकी आपको फैसिलिटेट करने के लिए, स्पेशली वो जो अनपेड यूज़ कर रहे होते हैं tradingview, उनके पास इतनी कैपेसिटी नहीं होती कि वो तीन तीन चार चार पाँच पाँच indicator लगाएं। तो ये एक indicator में आप देखें तीन चार बल्कि indicators को ले रहे हैं, फेयर वैल्यू गैप को ले रहे हैं, पिवट को ले रहे हैं, ये ई एम ए फोर किस्म के ले रहे हैं। अगर वो भी आप एक एक ई एम ए लगाएं तो आपको चार वो लगाने पड़ेंगे। तो डेफिनेटली एक ही indicator में बहुत कुछ डाल दिया गया है, ठीक है। नाउ नीचे <clears throat> इसको मैं थोड़ा ऊपर लेके जाऊं, अच्छा नीचे यहाँ पे आप देख लें पिवट पॉइंट्स, ठीक है। यहाँ पे अगर आप करेंगे तो ये लेवल भी शो करेगा और लेबल भी शो करेगा, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे अगर आप देखें ये चीज़ डेली, वीकली, मंथली, ईयरली। अच्छा, आपको याद होगा हम वीडियोस में सीपीआर indicator देखते हैं। अगर आप मंथली कर लेंगे ना, क्योंकि वो मंथली हमने सेट किया हुआ है सीपीआर अपना, तो यहीं पे आपको वो सीपीआर वाला दिखाना शुरू कर देगा। नाउ मैं आपको स्लाइड सा चेंजिंग के लिए दिखा देता हूँ। देखें यहाँ पे इस वक्त पिवट हमारा यहाँ पे है, मैं इसको मंथली में करूँगा ना तो ये चेंजिंग करेगा, <clears throat> ये देखें, ये पिवट यहाँ पे आ गया क्योंकि मंथली पिवट हमारे पास यहाँ पे है। सीपीआर indicator जो हमें शो करता है, one of the leading indicator जिस पे हम अक्सर बात करते रहते हैं। इसी तरह इसको आप वीकली, ईयरली भी चेंज कर सकते हैं। दूसरा एक और चीज़ है शो लेवल और शो लेवल्स, ठीक है, ये भी आप देख लें कि अगर आप ये देखें, अब ये बता रहा है आर वन रेजिस्टेंस वन और उसकी प्राइस, ये पी पिवट और उसकी प्राइस, सपोर्ट वन और उसकी प्राइस, ये ऐसे है। मैं चूँकि इसको ऐसे रखता हूँ, सिर्फ लाइन देखता हूँ, तो मैं बाकी सारी चीज़ें ख़त्म कर देता हूँ, तो मैंने इसको, लेकिन मैंने इन चीज़ों को ऐड अप सिर्फ इसलिए किया कि हर एक का अपना देखने का तरीका या चॉइस हो सकती है। तो ये इसकी तकरीबन सेटिंग है, ठीक है। Now let's let's talk about सबसे पहले फेयर वैल्यू गैप। अगर आप ट्रेडर, आपको बड़े अच्छे से पता है कि जब मार्केट में गैप आता है तो मार्केट हमेशा फिल करती है, फिल करने के लिए जाती है उस गैप को, और फिर उसके बाद नेक्स्ट मेजर मूव्स ली जाती हैं। मार्केट बार बार गैप को फिल कर, तो एक नज़र में फेयर वैल्यू गैप करीब और बड़ा फेयर वैल्यू गैप कहाँ है, आप ऐसे देख सकते हैं कि अच्छा यार ये मेरे पास यहाँ पे नीचे फेयर वैल्यू गैप है, ऊपर की तरफ आपको ज़्यादा फेयर वैल्यू गैप नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। <clears throat> अच्छा, एक तो इसमें आप ये चीज़ देखते हैं। दूसरा ना इसमें अगर आप देखें वेक्टर कैंडल, ना ये वेक्टर कैंडल जो बनी हुई है, ठीक है, ये डेफिनेटली इस इसकी एक और रीज़न होती है। आपको मैं एक बात बताता हूँ, जब ये मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है, मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है और वेक्टर कैंडल बन रही है ना, तो आप ये समझें कि आप इस वक्त मोस्टली जो ट्रेडर होते हैं, रिटेलर्स होते हैं, वो यहाँ पे लॉन्ग कर रहे होते हैं, और जो मार्केट मेकर होता है, ठीक है, जो स्मार्ट ट्रेडर होता है, वो यहाँ पे इस ग्रीन कैंडल में शॉर्ट कर रहा होता है, ठीक है। और जब ऑपोजिट ही जब ये नीचे की तरफ रेड वेक्टर कैंडल आती है तो वो इसको लॉन्ग कर रहे होते हैं और रिटेलर्स शॉर्ट कर रहे होते हैं। इसीलिए बाद में अपोजिट इफेक्ट भी फ़ौरन आ जाता है, क्योंकि डेफिनेटली उसने जो लॉन्ग किए हैं उसने उस, उसमें से पैसे कमाने हैं, जो उसने शॉर्ट किया उसने पैसे कमाने हैं। मार्केट मेकर ने यहाँ पे शॉर्ट किया, उसके बाद नीचे आके इसका पूरा बेनिफिट लिया, ठीक है। तो this is how it go. ना इसको यूज़ करने के लिए आप इसको फोर आवर में करें, वन आवर में करें, डेली में करें, फिफ्टीन मिनट्स में करें, इट्स डिपेंड ऑन यू। मैं आपको थोड़ा सा डेली में ले जाता हूँ। डेली में ये सिर्फ आपको एक कॉन्सेप्ट देगा, डेफिनेटली आप इसमें ट्रेडिंग नहीं करते हैं डेली में। ना डेली में अगर खोलूँ तो मुझे ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे मिल रहा है कि यार जब मार्केट ने यहाँ से ऊपर बूस्ट किया, ये huge vector sorry fair value gap यहाँ पे है और Vector Candles हैं, मार्केट इनको ज़रूर कंप्लीट करने के लिए आएगी, डिप लेगी ताकि इनको करे, और इनको फुली नहीं तो फिफ्टी परसेंट ये जो मिड लाइन आपको नज़र भी आ रही होगी, फिफ्टी परसेंट कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। फिफ्टी परसेंट के बाद ये गायब हो जाता है। इसमें अब अगर आपको एक और भी बताऊं, यहाँ पे आप परसेंटेज भी यूज़ कर सकते हैं, आप zero percent, ten percent, twenty percent कुछ भी कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप फेयर वैल्यू गैप देखना ही नहीं चाहते तो भी आप इसको अनचेक करेंगे तो फेयर वैल्यू गैप वैसे ही ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो हम आ जाते हैं इसमें। अच्छा <clears throat> देखिए, आपको मेन कॉन्सेप्ट का पता चल रहा है, यहाँ से मिला, ऊपर की तरफ गए, जब नीचे आई ए वन टू बनी, उसने उसको रिकवर किया। अब ये हमारे पास रिकवरी के लिए बची हुई है, market will come down, this is what it show, ठीक है। अगर हम यहाँ से पीछे देखें, इस जगह पे, इस जगह पे जब बनी नीचे की तरफ आए, इस जगह पे, इस जगह पे वेक्टर कैंडल बनी, हमने इसको, इन दोनों को रिकवर किया, लेकिन यहाँ बन गई, जब यहाँ बनी उसको रिकवर किया, ठीक है। तो डेली में आप मेनली सिर्फ आप एक कॉन्सेप्ट लेते हैं, फोर आवर में आप इस, इसको यूज़ करें ट्रेडिंग के लिए। जब आपके पास जोन बन जाता है ना, तो ये फोर आवर या वन आवर में यूज़ करने का इसको बहुत फ़ायदा होता है, ठीक है ना। जैसे आजकल हमारा पिछले पूरे वीक से ऑलमोस्ट टेन डेज ही कह लें, ये जोन बना हुआ है, मार्केट साइडवेज पे चल रही है, ठीक है। वन आवर में अगर आप इसको, इसी को मैं आपको दिखा दूं, इस जोन को ना मैं आपको थोड़ा ऐसे दिखा दूं, ठीक है। <clears throat> नाउ वन आवर में हमारे पास ये ऐसे जोन बना हुआ है, ठीक है, ये जोन बना हुआ है कि हम यहाँ से हम नीचे की तरफ आएँ और नीचे की तरफ आते हैं, हम यहाँ से लॉन्ग लगाएं, ऊपर से हम शॉर्ट करें, ठीक है। नाउ एक चीज़ ध्यान में रखिए, इसका, इसको यूज़ करने का बहुत फ़ायदा है इन जोन। जब मार्केट एक जोन में एक ट्रेडिंग रेंजिंग, जिसको कहते हैं ना मार्केट रेंजिंग कर रही है, एक ही रेंज में ऊपर नीचे ऊपर नीचे जा रही है, जैसे ये चले, इसको यूज़ करने का बहुत फ़ायदा होता है। जैसे ही आपको यहाँ पे वेक्टर कैंडल नज़र आई, ठीक है, और आपको कहीं से रेजिस्टेंस नजर आई, आपको पता है अब ये इसको कंप्लीट करने के लिए गया, फिर उसने वेक्टर कैंडल दोबारा बनाई, ठीक है, ये देखें, फिर वेक्टर कैंडल बनाई, फिर उसको कंप्लीट किया, फिर उसने वेक्टर कैंडल बनाई, फिर नीचे की तरफ ये, हाफ, हाफ आया, एक यहीं पे वेक्टर कैंडल नीचे की तरफ आते हुए बन गई, ठीक है ना। जब ये मार्केट नीचे की तरफ आई, वेक्टर कैंडल बन गई, तो उसने पहले इसको, पहले इसको कंप्लीट करने के बजाय इसको कंप्लीट करने चला गया, इसको रिजेक्शन मिली, मार्केट एकदम नीचे आई, उसने ये भी कंप्लीट कर ली और यहाँ पे जो बची हुई थी वो भी, ये भी कंप्लीट कर ली और ये भी कंप्लीट कर ली, ठीक है। ये देखें, ये और ये। अब मार्केट नीचे की तरफ जब एकदम आई तो ये वेक्टर कैंडल रिकवर हो गई, तो यहाँ पे सारी रेड वेक्टर कैंडल बन गई। अब इसकी रिकवरी के लिए मार्केट फिर ऊपर गई, रिकवरी हो गई। तो आपके पास रेंज पड़ी हुई है और आपको जैसे वेक्टर कैंडल नजर आती है आप उस, उस हिसाब से करते हैं। और हमेशा डेफिनेटली आप यहाँ से शॉर्ट, अगर आप यहाँ से शॉर्ट कर रहे हैं, ठीक है, आप, आपको अपने रेंज का पता है, उस रेंज से बिल्कुल बाहर आप स्टॉप लॉस लगाएं, ठीक है ना, और आपके पास बहुत कम चांस होगा कि आपका स्टॉप लॉस हिट हो। जब मार्केट रेंज तोड़ रही है ना, तो फिर तो आपका स्टॉप लॉस हिट होना चाहिए मेरे भाई। जब मार्केट एक ट्रेडिंग जोन को ख़त्म करके नए ट्रेडिंग जोन में जाती है तो लाजिम होता है कि स्टॉप लॉस हमारा वहाँ पे हो, क्योंकि यहाँ पे अगर आपका आप, आ, आपने देखी ना इस पूरी रेंज में अगर आप स्टॉप लॉस नहीं भी रखें तो इतना कोई इशू नहीं है, लेकिन जब इससे नीचे आप स्टॉप लॉस नहीं रखेंगे, इससे ऊपर आप स्टॉप लॉस नहीं रखेंगे, तो अगर मार्केट ऊपर निकल गई और नए जोन में चले गए, आप ट्रैप ट्रेडर बन जाते हैं। बिल्कुल वैसे ही जब आप यहाँ आ जाते हैं तो ट्रैप ट्रेडर बन जाते हैं। तो अगर आपको स्टॉप लॉस ना रखने की भी बीमारी है तो फिर भी मेरे भाई आपको ये चाहिए कि उस जोन के ऊपर या नीचे जो भी जिस हिसाब से आप लॉन्ग या शॉर्ट लगा रहे हैं, आप ज़रूर स्टॉप लॉस अपना रखें। ना इसको 15 मिनट पे थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ, <clears throat> ठीक है। 15 मिनट में देखें, अच्छा 15 मिनट और एट एट हंड्रेड ई एम ए का बहुत वो होता है कॉन्सेप्ट के मार्केट बूस्ट कर जाती है 15 मिनट और एट हंड्रेड ई एम ए, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर मार्केट एट, ये ब्लू वाला एट हंड्रेड ई एम ए ना, तो जहाँ से मार्केट एट हंड्रेड ई एम ए से निकली तो ऊपर की तरफ चली गई, ठीक है। मार्केट घूम के जब नीचे की तरफ आई तो एट हंड्रेड ई एम ए के पास ही उसको रिजेक्शन मिली, फिर आई, फिर उसको एट हंड्रेड ई एम ए से ही उसको दोबारा मिली। हम 15 मिनट चार्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखें 800 E M A is a very good resistance level in a 15 hour chart. जैसे कह रहे हैं ना डिसीजन मेकिंग में लॉन्ग में या शॉर्ट में एंट्री लूँ या नहीं लूँ, एक ऐसे लेवल होता है 800 ई एम ए अगर हम 15 मिनट पे जा रहे हैं तो आपको यहाँ पे 15 मिनट वो भी है। दूसरा आप, आप इसको, मैं इसको ना शुरू से हम ना इसको एनालाइज करते हैं, ठीक है। नाउ अगर देखें मार्केट कितने नाइसली नीचे की तरफ आती है, रिकवर कर रही है, नीचे आती है रिकवर कर रही है, Vector Candles को साथ साथ रिकवर कर रही है, ठीक है ना, रिकवर कर रही है, ठीक है। बिल्कुल यहाँ से जब उसने बड़ी विक मारी क्या रिकवर किया इसको, जब यहाँ पे वेक्टर कैंडल बनाई तो रिकवर किया इसको, और उसके बाद कॉन्टिन्यूसली रिकवर करके नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है। और आपको पता है कि मार्केट बड़ा नाइसली मूव ले रही है इस टाइम, कि रिकवर करती जा रही है, साथ साथ नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है। यहाँ पे उसने बनाई थी वेक्टर कैंडल, यहाँ से आपने शॉर्ट में अगर एंट्री ले ली, ठीक है, it is very fine, one two three, उसके बाद डाउन। अच्छा दूसरा एक और चीज़, यहाँ पे हमारे पास दो और कलर हैं जो आपको नज़र आएंगे। एक इस, इसको आप पिंक कलर कह लें, ठीक है, और इसको आप ब्लू या वॉलेट कलर कह लें, ठीक है। नाउ ये बेसिकली क्या, ये बेसिकली क्या है, रेड है, ठीक है, और ये बेसिकली ग्रीन कलर है। नाउ ये हमें क्या बता रहा है, ये हमें ट्रेंड रिवर्सल बताता है। जब कोई ट्रेंड स्टार्ट होने को होता है उस वक्त, या जब ट्रेंड फिनिश होने को होता है उस वक्त, ये दोनों साइन देता है। नाउ आप इसमें ये देखें, ये कंटिन्यूसली ग्रीन गई, इसने रेड वेक्टर कैंडल, यानी वैसे तो ये रेड थी, इसने क्या किया, इसने पिंक वेक्टर कैंडल बनाया। इसका मतलब है कि मार्केट अब नीचे की तरफ निकलेगी, ठीक है। बट अगेन आपको याद कराता चलूँ, कोई भी indicator ऐसा नहीं होगा जो आपको हंड्रेड परसेंट देगा, एक्यूरेसी देगा, ठीक है। हमेशा आप अपना रिस्क मैनेजमेंट करें। नाउ ये जो जब रेड कैंडल ऊपर जाके बनती है ना, तो इसका क्या मतलब होता है कि ये बेरिश ट्रेंड का स्टार्ट होने का सिग्नल दे रहा है ना। साइडवेज पे चलती रही चलती रही, ठीक है, उसने दोबारा यहाँ पे फिर बनाई क्योंकि यहाँ पे साइडवेज पे आई और उसके बाद मार्केट नीचे की तरफ आ गई, ठीक है। नाउ जब यहाँ ग्रीन ग्रीन कैंडल बना के ऊपर की तरफ गई है, ये भी ग्रीन कैंडल, लेकिन उसे हमारी वेक्टर कैंडल बनाया ब्लू या वॉलेट। क्यों बनाया इसको? क्योंकि वो बता रहा है कि ये जो ट्रेंड निकला था ये वीक हो गया। जब वीक हो गया तो डेफिनेटली ये भी one of a reversal sign है, ठीक है। नाउ <clears throat> यहाँ अच्छा, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ से बात कर लेते हैं। मार्केट आई, यहाँ पे कैंडल बनाई, इसने यहाँ पे ब्लू कैंडल का साइन दिया कि हम ऊपर की तरफ निकलने वाले हैं, नहीं निकले, थोड़ा साइड पे चले, उसने दोबारा फिर एक साइन दिया, ठीक है ना, यहाँ पे ब्लू का कि जी वॉल्यूम आने लग गया और उसके बाद क्या हुआ, ऊपर निकल गए। फिर इसने यहाँ पे ट्रेंड रिवर्सल का साइन दिया। अगर यहाँ पे ब्लू बनी होती तो वो ट्रेंड रिवर्सल नहीं, ट्रेंड ट्रेंड वीकनेस होती, ठीक है। रिवर्सल का साइन दिया, नीचे की तरफ आए, ठीक है, उसने उसने यहाँ से वीकनेस का साइन दिया, ऊपर की तरफ निकल गए। अब आप देखें जब वेक्टर कैंडल ब्लू या पिंक नीचे बनती है और ऊपर बनती है, उसका डिफरेंट मीनिंग हो जाता है कि वीकनेस है या रिवर्सल है, ठीक है। नाउ अगेन एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे हमने रेड बनाई, रिकवरी की, और जब हम यहाँ से नीचे की तरफ आ रहे हैं रेड, यहाँ पे हमने ग्रीन यानी ब्लू वेक्टर कैंडल बनाई है। वैसे ग्रीन मैं इसलिए कहता हूँ, मैं आपको बताऊँ उसकी बेसिक कौन सा कलर था, ठीक है। तो इसका उसने क्या मतलब किया, उसने रिवर्सल साइन दिया, ठीक है ना, उसने रिवर्सल साइन दिया और फिर उसने ये पिंक यानी रेड बनाई। उसने कहा कि जी नेक्स्ट कैंडल में यानी वॉल्यूम आ रहा है सेल, प्रेशर के साथ आना शुरू हो गया और नेक्स्ट भी ऐसा ही हुआ और उसके बाद यहाँ से उसको सपोर्ट मिली और मार्केट ऊपर की तरफ निकल गई, ठीक है। <clears throat> Now let's let's find some, अच्छा यहाँ पे आ जाते हैं, देखें वेरी नाइसली मार्केट यहाँ ऊपर की तरफ जाती है तो वो ट्रेंड रिवर्सल का साइन दे रहा है आपको, वीकनेस का नहीं। हाँ ग्रीन होती और और यहाँ पे ब्लू बनती ना अगर यहाँ पे कैंडल, तो वो कहता है ये बाइंग प्रेशर वीक हो रहा है, लेकिन यहाँ पे वो क्या कह रहा है, रिवर्स, ठीक है ना। बेसिकली ये रेड है लेकिन पिंक, उसने रिवर्सल का साइन दिया और मार्केट फौरन नीचे की तरफ आ गई, ठीक है। अच्छा, आपको क्या करना होता है ऐसे जब भी आप कोई indicator यूज़ करते हैं, आपको उसको एनालाइज करना होता है, टाइम स्पेंड करना होता है। स्क्रीन टाइम एक चीज़ होती है, ये नहीं आज आपने indicator लिया टोक दे जनाब अब मैं लॉन्ग लगाऊंगा शॉर्ट लगाऊंगा मज़े हो गए। ये रेंज में कैसे ए, काम करता है। अब मैं आपको दोबारा एंड में एक चीज़ रिपीट करवा देता हूँ, ठीक है, कि जब आप एक रेंज में जा रहे हैं ना तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। लेकिन अगर इसने रेंज ही अपनी चेंज कर दी, एज एन एग्जांपल हम दे देते हैं कि मार्केट, चले मैं यहीं पे आ जाता हूँ जो इस वक्त हमारी रेंज लगी हुई है, ठीक है। आप long short long short long short कर रहे हैं, ठीक है, आपको बड़ा इस पर ट्रस्ट है, लेकिन अब मार्केट ने रेंज चेंज करनी, मार्केट ने आना है इस जगह पे, या मार्केट ने चले जाना है थर्टी थ्री थाउजेंड पे लेट से, फिर वहाँ पे जाके रेंजिंग करनी है। अगर आपने उस रेंज के बाहर स्टॉप लॉस ऊपर या नीचे नहीं लगाया हुआ तो आपको ये indicator कोई फ़ायदा नहीं देने वाला। डेफिनेटली आप ट्रैप हो जाएंगे और आप दूसरी रेंज में चले जाएंगे, और जिन्होंने स्टॉप लॉस लगाया वो उस रेंज में इसको यूज़ करना शुरू कर देंगे। आपको पता है मार्केट वीक, कभी वन वीक, कभी टू वीक, कभी थ्री वीक एक ही ट्रेडिंग जोन में ट्रेडिंग करती रहती है और हम उस जोन को पकड़ के लॉन्ग शॉर्ट लॉन्ग शॉर्ट करते रहते हैं। तो अगर आप ट्रैप ही हो जाएंगे तो आप वो नहीं कर सकेंगे, ठीक है। तो अगर आप इन चीज़ों इस पे एक स्क्रीन टाइम दें, इसको देखें और इसको डेली पे सिर्फ ऑब्जर्व करें, फोर आवर पे इस पे डिसीजन मतलब कि अच्छा हम किस जोन में फिरें, हमारा जोन के कौन सी जगह है, और वन आवर या फिफ्टीन मिनट वो होगा जिसमें आप कह लें कि ट्रेडिंग में एंट्री ले सकते हैं। Definitely fifteen minute is the better choice. आप जल्दी एंट्री और एग्जिट लेने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन अगर आप आवरली नहीं देख रहे हैं तो आप आपको उसका बेसिकली फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। अगर आप आवरली देखते हैं ना तो आपको एक्यूरेसी पता चलती है कि हाँ यार यहाँ पे, क्योंकि Vector Candles फिफ्टीन मिनट में और बन सकती हैं, या तीन बनी हैं या दो बनी हैं, जस्ट एन इमेजिन, लेकिन वन आवर में हो सकता है एक ही बनी हो, ठीक है। तो ऐसा सिनेरियो होता है। लेट मी क्लोजिंग से पहले मैं एक और चीज़ देखने की कोशिश करूं। अम, अगर ट्वेंटी एट वन आवर पे आए, <clears throat> अच्छा ये ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी थ्री ठीक है। हम देखते हैं वन आवर फिफ्टीन मिनट में हमें ट्वेंटी थ्री कहाँ पे मिल रहा है।
ओके, अच्छा ये है जी वो सेम चीज़ जो हम वहाँ देख रहे थे, ठीक है ना। ये देखें यहाँ पे कैंडल्स बन रही हैं बड़ी, यहाँ पे कैंडल्स बन रही बड़ी। तो जब आप यहाँ पे आके ऊपर की तरफ निकलते हैं, साइडवेज पे चलते हैं, आप यहाँ पे किसी भी जगह पे लॉन्ग लगाना चाह रहे हैं तो आप जस्ट डबल कंफर्म करने के लिए देखते हैं यार ये वन आवर में भी वेक्टर कैंडल बनी है या नहीं बनी है, ठीक है। आप आते हैं और आपको आ, ये है ट्वेंटी थ्री, ठीक है ना, आपको यहाँ भी नज़र आता है कि यस बनी है, यस बनी है। और आप यहीं से, अगर आप यहीं से कहीं से भी लॉन्ग में एंट्री ले लेते हैं, और जैसा कि आपको बताया ट्रेडिंग जो भी आपका उस वक्त ट्रेडिंग जोन हो उस हिसाब से आपने नीचे उस जोन से नीचे स्टॉप लॉस रखा हो, तो मार्केट अगर थोड़ा बहुत नीचे भी आ जाएगी तो मार्केट बाद में ऊपर निकलती। अगर मार्केट ट्रेडिंग जोन को तोड़ती है ना तो उस उस वक्त तो आप निकल जाएं तभी आपकी बचत है, अदरवाइज तो आप ट्रैप हो जाएंगे और लिक्विडेट हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आई होप इस पर मज़ीद ज़रूरत पड़ी तो मैं इस पर मज़ीद बात करूँगा। नेक्स्ट हम एक्सो चार्ट पे डिटेल लेके आएंगे वीडियोस। लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, आपके 200 comments होंगे, इमीडिएटली हम नेक्स्ट वीडियो के साथ हाजिर होंगे आपकी खिदमत में। Take care, have a nice day, have a nice night, bye.